नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर लगातार हम आप तक रिपोर्ट पहुंचा रहे हैं। कई सीटों के बारे में पहले भी हमने आप तक खबरें पहुंचाई, क्योंकि दावेदारों के नाम की चर्चा खूब चल रही है। कई ऐसे ऐसे नए चेहरे हैं जो कि इस बार लोकसभा की सीटों पर उतरने को तैयार हैं। कुछ ऐसे पुराने चेहरे हैं जो कि अपने सीटों को बदलने की तैयारी में हैं। और वैसे में ही आज हम जिस लोकसभा सीट की बात करने जा रहे हैं वो सीट है वैशाली लोकसभा। वैशाली लोकसभा के बारे में इसके पहले भी हमने कई बार खबरें चला चलाई हैं और वैशाली लोकसभा की सीट इस बार हॉट सीट बन चुकी है। क्यों? क्योंकि चिराग पासवान भी यहां पर अपने उम्मीदवार को उतारना चाहते हैं। बीजेपी भी इस बार अपना कैंडिडेट देना चाहती है। महागठबंधन से भी ऐसे ऐसे दावेदार उभर कर सामने आ रहे हैं जो कि इस सीट को हॉट बना सकते हैं। और इस बार की जो खबर है वो खबर महागठबंधन के तरफ से निकलकर सामने आ रही है। खबर महागठबंधन से ये आ रही है कि इस सीट की दावेदारी कांग्रेस के तरफ से की गई है। कांग्रेस इस बार वैशाली लोकसभा सीट पर अपना उम्मीदवार उतारना चाहती है। जिन आठ से नौ लोकसभा सीटों की लिस्ट महागठबंधन में नीतीश कुमार और लालू यादव के सामने कांग्रेस ने रखी है, उसमें एक सीट वैशाली का भी है। और वैशाली लोकसभा सीट को आप हल्के में नहीं ले सकते, क्योंकि वैशाली लोकसभा सीट को कांग्रेस जिसके लिए चाहती है वो और कोई नहीं, जो कि बिहार में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं राज्यसभा सांसद अखिलेश प्रसाद सिंह के बेटे आकाश सिंह के लिए। यानी कि खुद अखिलेश सिंह ने वैशाली लोकसभा सीट की डिमांड कर दी है। लालू यादव के साथ उनके जो रिश्ते हैं वो किसी से छिपा नहीं। आरजेडी पिछले कई चुनावों से यहां पर अपना उम्मीदवार उतारते रही, पिछले दो चुनाव से उसे जीत नहीं मिली है, लेकिन इस बार वैशाली की लड़ाई में कांग्रेस अखिलेश सिंह के बेटे आकाश सिंह को उतारने की तैयारी में है। और खबर तो ये मिल रही है कि इसके लिए कांग्रेस के नेताओं को हिदायत भी दे दिया गया है कि वैशाली में तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि प्रदेश अध्यक्ष के बेटे आकाश सिंह अब पूर्वी चंपारण यानी मोतिहारी छोड़कर वैशाली पधार रहे हैं।
देखिए, समझने की जरूरत है कि महागठबंधन से वैशाली पर जो दावेदारी है कांग्रेस की कितनी मजबूत है, क्या सचमुच वो सीट उन्हें मिलेगा, क्योंकि कई और नाम भी चर्चा में हैं। एक नाम लवली आनंद का है, एक नाम रमा किशोर सिंह या उनकी पत्नी का है और एक नाम रघुवंश प्रसाद सिंह के बेटे सत्यप्रकाश सिंह का है। ऐसे में वैशाली पर कांग्रेस के दावे से इनके लिए तो मुसीबत खड़ी होगी ही, लेकिन मुसीबत एनडीए के लिए भी खड़ी होगी, क्योंकि भूमिहार वोट बैंक इस सीट पर अच्छी खासी संख्या में है और वैसे में जो कि कहा जाता है कि बीजेपी का वोट बैंक है उसमें सेंधमारी हो जाएगी और वैसी परिस्थिति में इस सीट पर महागठबंधन का पलड़ा भी भारी हो सकता है। एक और खबर हमने आप तक पहुंचाई थी कि इस सीट पर बीजेपी के तरफ से पूर्व मंत्री अजीत कुमार और पूर्व मंत्री सुरेश शर्मा, जो कि खुद भूमिहार हैं, वो भी दावा कर रहे हैं। तो वैशाली की सीट जो है इस बार कांटे की लड़ाई होने की संभावना है। अब सवाल ये भी है कि आखिरकार अखिलेश सिंह के बेटे आकाश सिंह, जो कि 2019 में पूर्वी चंपारण की सीट पर चुनाव लड़ चुके हैं, वो भी उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी रालोसपा से महागठबंधन में रहते हुए वो पूर्वी चंपारण की सीट को छोड़कर वैशाली क्यों आना चाहते हैं? तो जो खबर है वो सबसे बड़ी यही है कि पूर्वी चंपारण में एनडीए के तरफ से उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी से माधव आनंद की चर्चा छिड़ गई है और ऐसे में अगर वहां पर भूमिहार बनाम भूमिहार हुआ तो बाजी बीजेपी के पक्ष में आसानी से चली जाएगी और इसलिए वहां पर आकाश सिंह अपनी दावेदारी नहीं देना चाहते और वो वैशाली में भी तैयारी करना शुरू कर चुके हैं और वैशाली लड़ने की इच्छा जता चुके हैं। यह सीट भले ही पिछले कई दशकों से राजपूतों के कब्जे में रही, लेकिन इस बार 24 के चुनाव में भूमिहार जो है वो बढ़ चढ़कर अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं, चाहे बात आप महागठबंधन से कीजिए या फिर एनडीए से। अब देखना तो बड़ा दिलचस्प होगा कि इस सीट की लड़ाई में टिकट दोनों ही खेमों से किसको मिलता है, लेकिन चर्चा अब आकाश सिंह की भी छिड़ गई है और आकाश सिंह यानी कि अखिलेश प्रसाद सिंह के बेटे अगर इस सीट पर दावा कर रहे हैं तो उनकी दावेदारी कमजोर नहीं होगी। अखिलेश प्रसाद सिंह का रिश्ता लालू यादव से अच्छा है, गठबंधन में लालू यादव की अपनी एक पकड़ है और उनके बातों को कोई काट नहीं सकता है। और देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि आखिरकार 24 की लड़ाई में यह सीट किसके खाते में जाती है।
लेकिन इस सीट को लेकर अब भूमिहार पूरे दमखम के साथ मैदान में उतर रहे हैं। राजपूत भी पीछे नहीं है। बीना देवी मौजूदा सांसद पशुपति पारस गुट, चिराग पासवान बीजेपी और महागठबंधन में भी अपनी दावेदारी पेश करने की कोशिश में है कि कहीं टिकट कटे तो कहीं से मिले, लेकिन खबर यह है कि उनके लिए अब सभी पार्टियों के दरवाजे बंद हो चुके हैं और ऐसे में उनका टिकट कटना लगभग लगभग तय माना जा रहा है। बीजेपी के तरफ से पूर्व मंत्री अजीत कुमार, सुरेश शर्मा के साथ साहेबगंज के विधायक राजू सिंह और पारू के विधायक अशोक सिंह भी मैदान में उतरने की तैयारी में जरूर जुटे हैं, लेकिन इतना आसान किसी के लिए भी नहीं होने वाला, क्योंकि इस सीट पर अब भूमिहार जो हैं वो बढ़ चढ़कर अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं। यह सीट 1980 से लगातार राजपूतों के कब्जे में रही है। एक बार उन्नीस सौ नवासी में उषा सिन्हा जो कि भूमिहार थी, एक चुनाव जीती थी, या फिर 1980 से पहले तो इस सीट पर लगातार भूमिहार चुनाव जीतते आ रहे थे और राजपूत तो यहाँ चुनाव भी नहीं लड़ते थे। लेकिन 77 में परिसीमन हुआ, उसके बाद से जो कहानी बदली है वो राजपूतों के पक्ष में जरूर रही है, लेकिन उसके लिए एक फैक्टर जरूर बताया जाता है कि इस सीट पर 80 से 90 का दशक जो रहा वो अति पिछड़ों के साथ सभी जातियां मिलकर भूमिहारों के खिलाफ ही लड़ते रहीं और इसी वजह से भूमिहार इस सीट की लड़ाई में लगातार पिछड़ते रहे, उम्मीदवार जरूर बनते रहे, दूसरे नंबर पर आते रहे। चाहे बात आप मुन्ना शुक्ला की कर लीजिए, उनकी पत्नी अन्नू शुक्ला की कर लीजिए, लेकिन जीत नहीं पाते थे। लेकिन इस बार 24 के चुनाव में अपना दमखम दिखाने की तैयारी में वो जुट गए हैं और आकाश सिंह, अखिलेश प्रसाद सिंह के बेटे ने भी अब अपना दमखम इस सीट पर दिखाने की तैयारी शुरू कर दी है। और अगर वो प्रबल दावेदार के तौर पर इस सीट पर दम भर रहे हैं तो मान के चलिए कि उनकी दावेदारी इस सीट पर ज़्यादा मजबूत होगी और यहाँ की लड़ाई इस बार आपको अलग हटकर देखने को मिल सकती है। या तो भूमिहार बनाम भूमिहार हो सकता है या राजपूत बनाम भूमिहार हो सकता है। दोनों ही परिस्थितियों में वैशाली की जो सीट है वो बेहद ही रोचक मुकाबला दिखाने वाली है। किसके पक्ष में परिणाम आएगा ये तो 24 में पता चलेगा, लेकिन उससे पहले आकाश सिंह की दावेदारी से महागठबंधन के अंदर भी कई नेताओं के पसीने छूटने तो तय माने जा रहे हैं। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।